गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Disha Agriculture Academy Kanpur के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। आज की इस महत्वपूर्ण वीडियो में हम एक और बेहतरीन क्वेश्चन के साथ में शामिल हुए हैं आज की वीडियो में। सो गाइज, AGRICULTURE MICROBIOLOGY का एक बेहतरीन क्वेश्चन जो 100% ये क्वेश्चन भी आपकी परीक्षा में पूछा जाएगा। भाई देखो, जब पेपर आप दोगे तब आप देखोगे कि जो मैं 100% का वादा कर रहा हूँ और ये प्रॉमिस है, ये बैक्टीरियोफेज वाला क्वेश्चन जरूर आएगा आपकी परीक्षा में। सो गाइज, बैक्टीरियोफेज होते क्या हैं? जीवाणुभोजी बोलते हैं इनको हिंदी में। AGRICULTURE BSc AG का थर्ड सेमेस्टर का ये पेपर होगा, AGRICULTURE_MICROBIOLOGY। So guys, bacteriophage, what is bacteriophage? So guys, ऐसे वायरस, क्या मैंने कहा, ऐसे वायरस जो जीवाणुओं का भक्षण करते हैं उनको क्या बोलते हैं? उनको बोलते हैं बैक्टीरियोफेज। ये ऐसे वायरस होते हैं जो जीवाणुओं का भक्षण करते हैं। कहने का मतलब इन वायरसों का जो मुख्य भोजन होता है वो जीवाणु होता है, जीवाणु का भक्षण करते हैं ये, इन्हीं को बोल देते हैं क्या? Bacteriophage. Growth cycle of bacteriophage, प्यारे बच्चों ग्रोथ साइकिल क्या होगी बैक्टीरियोफेज की? जीवाणुभोजी के इन्फेक्टिव प्रोसेस को निम्न पांच भागों में बांटा गया। जो बैक्टीरियोफेज है इसके इन्फेक्टिव प्रोसेस, जो ये प्रभाव, जो इन्फेक्शन करता है, ये, ये हानि पहुंचाता है, उसकी प्रोसेस को निम्न पांच भागों में बांटा गया है। वो पांच भाग कौन-कौन से हैं? पांच भाग बताता हूं आपको, उससे पहले आप ये बैक्टीरियोफेज का आप लोग डायग्राम देख सकते हो। ये जो आवरण है इसको बोलते हैं कैप्सिड हेड। इसके ऊपरी भाग जो होता है, सबसे ऊपरी भाग, उसको बोलते हैं कैप्सिड हेड। और ये जो येलो कलर का दिख रहा है इसको बोलते हैं भाई क्या, डीएनए, न्यूक्लिक एसिड होता है इसमें। और इसके बाद में जो उसकी गले के आसपास की जो संरचनाएं होती है उसको बोलते हैं कॉलर। और गले के जस्ट नीचे आओगे ये संरचनाएं जो उसको बोलते हैं शीथ। इसके बाद जो प्लेट नुमा ये संरचना इसको बोलते हैं बेस प्लेट। इस पर जो है बैक्टीरियोफेज टिका हुआ होता है बेस प्लेट पर। और जो आसपास ही छड़ जैसी दिखाई दे रही, ये जो प्लेट के नीचे की आकृति ये क्या है भाई, ये स्पाइक है, बैक्टीरियोफेज इस पर टिका हुआ है। और जो ये टांगें जैसी, जैसे नहीं झींगुर की टांगें होती वो संरचनाएं जो ये दिख रही हैं, ये क्या होती हैं, ये टेल फाइबर होती हैं, ठीक है ना। तो ये बैक्टीरियोफेज का डायग्राम है। परीक्षा में जब भी आप पेपर करके आना तो डायग्राम जरूर बना देना, ठीक है ना, नंबर अच्छे मिलते हैं आपको। भाई क्या है इन्फेक्शन, मैंने कहा था कि बैक्टीरियोफेज के जो इन्फेक्शन करता है उसकी पांच मुख्य अवस्थाएं होती हैं, वो अवस्थाएं कौन-कौन सी हैं? नंबर एक, विभोजीकरण की मुक्ति है। नंबर दो क्या होगा, विषाणु के अंतःकोशिकीय गुणन। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ये बैक्टीरियोफेज तो आएगा परीक्षा में, जरूर आएगा। जिन विद्यार्थी ने इसको तैयार कर लिया उसके तीन या फिर आठ नंबर क्लियर हो जाएंगे इसी वीडियो से। जीवाणु कोशिका का अपघटन, ये भी इसका इन्फेक्शन का एक मुख्य प्रोसेस है। और परपोषी जीवाणु कोशिका से विभोजीकरण का अधिशोषण, ये भी एक प्रोसेस है। इन्फेक्शन की ये कुछ पांच प्रोसेस थी, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। इसके बाद अब हम बात करेंगे कि importance of bacteriophage in agriculture. कृषि में जो बैक्टीरियोफेज, इनका महत्व क्या है, क्या महत्व है बैक्टीरियोफेज का एग्रीकल्चर में। प्रकृति में अनेक जीवाणुभोजी बहुत से पादप रोगजनक जीवाणुओं को समाप्त करते हैं। समझ पाया कि नहीं? बैक्टीरियोफेज बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो बीमारी प्लांट में बैक्टीरिया के द्वारा होती है और ये वायरस होते हैं उस बैक्टीरिया को खा लेंगे तो बीमारी प्लांट में नहीं होगी और हमारा पौधा सुरक्षित रहेगा, रोग से मुक्त रहेगा, ठीक है ना। इसी को बोलते बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसका। अनेक जीवाणविक रोग जैसे एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसियंस द्वारा सेब का जो ग्रोथ गाल्प रोग है, क्राउन गाल रोग है, सेब की एक बीमारी है क्राउन गाल, जो कि एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसियंस नामक जीवाणु के द्वारा होती है। और एक और बीमारी है सीडोमोनास सोलेनेसेरियम, ये जो लगती है आलू में, ये भी जीवाणु के द्वारा होती है। और एक एरविनिया एमाइलोवोरा, जिसको बोलते हैं fire blight of pear and apple. तो ये सारी बीमारी जीवाणु के द्वारा होती हैं। अब वायरस का काम क्या है, ये जीवाणु के द्वारा बीमारी होती है और जो जीवाणु बीमारी को उत्पन्न करते हैं उसको ये खा लेगा, उसका भक्षण कर लेगा और प्लांट में बीमारी नहीं लगे, तो बहुत ज़्यादा हेल्प है। कहने का मतलब शॉर्ट में कह सकते हैं कि बैक्टीरियोफेज जो है रोग को कंट्रोल करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। कृषि फसलों में जो रोग लगते हैं जीवाणु के द्वारा, वो रोग नहीं लगते, उन रोग को कंट्रोल करने में बैक्टीरियोफेज का बहुत ज़्यादा हेल्प करता है ये, ठीक है ना। I hope आप हमारी बात को समझ रहे होंगे। इत्यादि को जीवाणु को सफलतापूर्वक नियंत्रित किया जा सकता है। तो जो बीमारी है एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसियंस हो गया, स्यूडोमोनास सोलेनेसेरियम हो गया, या फिर एरिबेनिया एमाइलोवोरा, ये सारी बीमारी बच्चों किसके द्वारा होती हैं, जीवाणु के द्वारा होती हैं। और बैक्टीरियोफेज होता क्या है, बैक्टीरियोफेज एक प्रकार की वायरस होते हैं जो जीवाणुओं का भक्षण करते हैं। अब जब इन जीवाणुओं का ये भक्षण कर लेंगे, खा पी लेंगे, उनको खाना खा लेंगे, तो बीमारी होगी नहीं और प्लांट स्वस्थ रहेंगे, इससे रोग नहीं लगेंगे, ठीक है ना। तो रोग को कंट्रोल करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है बैक्टीरियोफेज। इसके बाद में परंतु अभी तक कोई भी जीवाणु पादप रोग पौधे में पूर्ण विकसित हो जाने के पश्चात इनके द्वारा नियंत्रित नहीं किया जा सकता है। ये भी एक बहुत बड़ी बात है कि जब पौधे में जीवाणु के द्वारा बीमारी लग जाती है तब ये कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, अर्थात जिसमें शंका हो पहले ही इसको उपचार में यूज कर सकते हैं, तभी कंट्रोल होती है बीमारी। इनके कारणों का अभी तक स्पष्ट ज्ञान नहीं हो पाया है, परंतु प्रत्यक्ष रूप से इसका पहला कारण यह है कि परपोषी के भीतर जीवाणु कोशिकाओं के सघन समूह को ये श्लेष्मा और अन्य पदार्थों घेरे रहते हैं।
जिससे कि जिससे कि जीवाणुभोजी प्रत्येक जीवाणु कोशिका तक नहीं पहुंच पाता है। दूसरा कारण यह भी कि आजकल जीवाणुभोजी द्वारा रोगों को, पौधों को उपचारित करने की प्रविधियां अपर्याप्त हैं भाई। प्रकृति में जीवाणुभोजी का जीवाणु से संबंध के विषय में हमारा ज्ञान अधूरा है। यह कि भविष्य में जीवाणुभोजी के प्रयोग द्वारा फसलों के घातक बैक्टीरियल रोगों का नियंत्रण व्यावहारिक रूप से संभव हो सका तो यह कृषि के लिए बहुत महत्वपूर्ण उपलब्धि होगी। तो बैक्टीरियोफेज का जो इम्पोर्टेंस है एग्रीकल्चर में बहुत ही ज़्यादा है, क्योंकि ये क्या है, जीवाणु के द्वारा जो बीमारी होती है फसलों में, वो बीमारियों को रोकने में मदद करता है। और भविष्य में और भी अगर इसका स्कोप देखा जाए जीवाणु को ज़्यादा, तो ये बहुत ही लाभप्रद होगा, क्योंकि केमिकल से बचते हैं।
और ठीक है ना। तो सो तो गाइज अब आज की वीडियो में यार यहीं तक, क्योंकि एक क्वेश्चन लेके आए थे बैक्टीरियोफेज AGRICULTURE MICROBIOLOGY का, और ये क्वेश्चन हज़ार नहीं सौ नहीं, मैं बहुत दावे के साथ कह सकता हूँ ये प्रश्न पक्का आपके एग्जाम में आएगा। फिलहाल आज की वीडियो में यहीं तक, मिलते हैं यार नेक्स्ट वीडियो में किसी नई वीडियो के साथ में। नमस्कार, थैंक्स फॉर वॉचिंग।